बच्चों, हम विविध प्रकार के प्राणियों को हमारे आसपास देखते हैं, जैसे स्पाइरोगायरा, कमल का फूल, आम का पेड़, तिलचट्टा, मेंढक, तोता, बंदर आदि। यदि हम इनका ठीक से निरीक्षण करें तो हम पाएँगे कि ये सारे एक दूसरे से अलग दिखते हैं, उनका भोजन भी अलग है। वर्गीकरण के बिना इनका अध्ययन कर पाना असंभव है। पर सवाल यह है कि वर्गीकरण होता क्या है? वर्गीकरण का अर्थ होता है समानता और विभिन्नता के आधार पर छोटे-छोटे गुट बनाना। बच्चों, क्या आप कभी किसी शॉपिंग मॉल में गए हैं? क्या वहाँ आपने विभिन्न प्रकार के विभागों की ओर कभी गौर किया है? क्या आप इन विभागों की सूची बना सकते हैं? शॉपिंग मॉल में हमें कई प्रकार के विभाग दिखते हैं, जैसे किराना, इलेक्ट्रॉनिक वस्तुओं का विभाग, कपड़ों का विभाग, गहनों का विभाग आदि। कल्पना करें, यदि इस प्रकार के विभाग न बने हों तो क्या होगा? मॉल में पूर्ण रूप से गड़बड़ी मच जाएगी। क्यों ना हम इसी तर्क अर्थात इसी कल्पना का उपयोग जीवों के लिए करें। यदि हम उनके गुट नहीं बनाएँगे तो इससे भी परेशानी हो सकती है और हमारा काम और भी कठिन हो जाएगा। चलिए अब हम इन जीवों अर्थात स्पाइरोगायरा, कमल, आम का पेड़, तिलचट्टा, मेंढक, तोता और बंदर, इनको निम्नलिखित पद्धति से वर्गीकृत करते हैं। क्या हम इन्हें दो गुटों में वर्गीकृत कर सकते हैं? चलिए उनके खान-पान और गतिमानता के आधार पर हम उन्हें दो गुटों में विभाजित करते हैं। जीव, प्राणी, पौधे। प्राणी में मेंढक, तोता, बंदर, तिलचट्टा, झिंगुर। पौधे, स्पाइरोगायरा, कमल, आम का पेड़ इत्यादि। बच्चों, आप अवश्य समझ गए होंगे कि पौधे के गुट में जिन जीवों को हमने रखा है वे अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं, पर वे गतिमान नहीं हैं। वहीं दूसरी तरफ प्राणी अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते हैं, पर उनमें गतिमानता है। इस प्रकार जीव की विशेषताओं के बारे में अध्ययन करने पर उन्हें गुटों या उपगुटों में बांटा जाता है। ये एक व्यवस्थित और वैज्ञानिक अध्ययन की पद्धति है। ये वर्गीकरण आमतौर से सबसे बड़े गुट जगत से शुरू होता है और प्रजाति के छोटे-छोटे गुट की ओर बढ़ता है। दूसरे शब्दों में हम इसे पदक्रम या अनुक्रम भी कह सकते हैं।
जगत को अग्रक्रम दिया जाता है, जिसमें सभी प्रकार के जीवों को समाहित किया जाता है। उनमें कुछ समानताएँ होती हैं, जैसे कोशिकाओं की दीवार का न होना, अपना भोजन स्वयं बनाना, नियंत्रित गतिमानता होना आदि। इस क्रम में अंत में प्रजाति आती है। प्रजाति द्वारा हमें किसी विशेष जीव या छोटी इकाई के बारे में ज्ञात होता है। प्रजाति सिर्फ एक ही जीव का प्रतिनिधित्व करती है। बच्चों, इससे आपको इस बात का अवश्य अंदाजा हो गया होगा कि ये कितना बड़ा काम है। इसके लिए आपको जीवों की सारी विशेषताओं का अध्ययन करना पड़ता है और उसके बाद उन्हें उचित गुट में विभाजित करना पड़ता है। वर्गीकरण की इस प्रक्रिया को अधिक अच्छे से समझने के लिए हम कुछ प्राणियों का वर्गीकरण करेंगे। इन प्राणियों में कुछ समान विशेषताएँ हैं और इसके साथ-साथ कुछ अजीब सी भिन्नताएँ भी हैं। इसी कारण सर्वप्रथम उन्हें एक ही समान गुट में रखा गया और बाद में उनके गुट भिन्न हो गए। इसके अध्ययन के लिए हम इन तीन नामों का विचार करेंगे, मानव, चमगादड़ और कंगारू। बच्चों, मुझे विश्वास है कि आप चमगादड़ और कंगारू के बारे में अवश्य जानते होंगे। मानव, चमगादड़ और कंगारू में जगत के स्तर से लेकर स्तनधारी प्राणी के वर्ग तक काफी समानताएँ दिखाई देती हैं। इसीलिए उन्हें जगत प्राणी, संघ समपृष्ठ रज्जु प्राणी, वर्ग स्तनधारी प्राणी इस प्रकार से वर्गीकृत किया जाता है। पर इसके बाद उनमें पाई जाने वाली विभिन्नताओं और विशेषताओं के कारण उन्हें विभिन्न गुटों में रखा गया। चलिए अब हम वर्गीकरण के बारे में जानते हैं। जगत प्राणी। मानव, चमगादड़ और कंगारू की कोशिकाओं में कोशिका दीवार नहीं होती है। वे एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं। वे अपना खाना स्वयं नहीं बना सकते हैं। संघ समपृष्ठ रज्जु। मानव, चमगादड़ और कंगारू के शरीर में हड्डियाँ होती है। उनमें पृष्ठरज्जु नामक अवयव पाया जाता है, जो किसी छड़ी के समान शरीर को आधार देने का काम करता है। वर्ग स्तनधारी प्राणी। इन प्राणियों में मादाएँ बच्चों को जन्म देती हैं। उनमें स्तन ग्रंथियाँ होती हैं। उनके हृदय में चार पर्दे होते हैं। इस स्तर के बाद ये प्राणी इनमें पाई जाने वाली विभिन्नताओं के कारण अलग हो जाते हैं। चलिए अब हम अगले स्तर की क्रमबद्धता भी देखते हैं। गण, प्राइमेट्स।
मानव इस गुट से है। इस गुट के प्राणियों में संतुलनीय अंगूठा होता है। इन्हें पंजों के स्थान पर नाखून होते हैं और इनकी दृष्टि भी सटीक होती है। गण काइरोप्टेरा, इसे चमगादड़ गण भी कहा जाता है। ये ऐसा एकमेव स्तनधारी प्राणी है जो उड़ सकता है। गण मार्सुपिलिया, कंगारू इन गण से है। इन प्राणियों की मादाओं में अपने छोटे बच्चों को ले जाने के लिए थैली होती है। और एक बात स्पष्ट हो जाती है कि इनकी गण के बाद की क्रमबद्धता भी अलग ही होगी। मुझे आशा है कि आपको वर्गीकरण किस प्रकार किया जाता है उसका कुछ तो अंदाजा अवश्य आ गया होगा। चलिए अब हम ही तीनों प्राणियों के वर्गीकरण को एक नजर में देखते हैं। अनुक्रम मानव चमगादड़ कंगारू, जगत प्राणी प्राणी प्राणी, संघ समपृष्ठरज्जु समपृष्ठरज्जु समपृष्ठरज्जु, वर्ग स्तनधारी स्तनधारी स्तनधारी, गण प्राइमेट्स काइरोप्टेरा मार्सुपिलिया, परिवार मानवनुमा माइक्रोकाइरोप्टेरा माइक्रोपोडिडी, प्रजाति मानव एम्बोलोन्यूरिडे मैक्रोपस, नस्ल सेपियंस। चमगादड़ों की अनेक नस्लें पाई जाती हैं, कंगारू की भी अनेक नस्लें पाई जाती हैं। बच्चों, क्या अब आप कुत्ता या फिर बिल्ली या फिर तोता या मछली जैसे प्राणियों का वर्गीकरण करेंगे? भले ही आपको उनके गुट के बारे में कोई जानकारी न हो, फिर आप उनकी एक सूची बनाकर उनकी विशेषताओं का अध्ययन अवश्य कर सकते हैं। विशेषताओं का अध्ययन करने के बाद अब आप उनमें मौजूद समानता और विभिन्नता के आधार पर उनका वर्गीकरण कर सकते हैं। इस प्रकार बच्चों, हम देख सकते हैं कि इन जीवों में आवास, उनका शारीरिक ढांचा, उनके खान-पान की आदतें, इन सभी बातों में कितनी विविधता पाई जाती है। इसी कारण इनका योग्य रूप से अध्ययन करना और उसके आधार पर इनका वर्गीकरण करना आवश्यक हो जाता है। जीवों का गुट बनाते समय हमें उनमें जो समानताएं हैं और विविधताएं हैं उनके बारे में विचार करना अनिवार्य होता है। वर्गीकरण ये व्यवस्था बड़े गुटों से शुरू होती है और एक प्रजाति पर आकर खत्म होती है। भले ही वर्गीकरण की व्यवस्था में आगे आने वाला स्तर विशेषताओं के मामले में थोड़ा संकुचित हो जाता है, फिर भी वो पिछले स्तरों से जुड़ा होता है। विद्यार्थी मित्रों, आप भी अपने आसपास के जीवों का वैज्ञानिक दृष्टि से निरीक्षण कर सकते हैं और उन्हें वर्गीकृत कर सकते हैं।